हलो दोस्तों मैं देंज और आप देख रहे रास्तान इलेक्टिकल तो आज गे इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे मिरर लाइट फिटिंग किस परकार से होती है जो मिरर लगता है जो बातरूम के आगे मिरर लगाया जाता है वास बेसन के उपर उसमें लाइट किस परक परकार से आप लगा सकते हैं किस परकार से डेकोरेशन लाइट आप इसमें लगा सकते हैं किस परकार से स्ट्रिप लाइट आप लगाएंगे तो चलिए वीडियो में बने रहे लाश्ट तक और स्टार्ट करते हैं यह वीडियो और आपको दिखाते हैं तो इस परकार से इ निकाल रखा है जिरी निकाल कर तो इस light को लगाना बिल्कुली आसान होता है इस light की पिछे एक stand लगा रहता है उसको पहले लगाना है आपको तो पहले आप marking कर लें क्योंकि ये जो लकड़ी का frame लगा हुआ है इसके उपर mirror लगना है इस से थोड़ा mirror इस से बाहर की और निक frame लगी है लकड़ी की तो उस इसाब से हमने marking कर रहे हैं और इसका stand निकाल लिया है पीछे का और इस stand में जो दो screw कसने के जगे हैं उसमें marking कर लिये हैं और marking करने के बाद में आपको drill machine लेना है और 6 mm बिट से आपको hole करना है और इसमें 6 mm आपको गिटी फसाना है और गिट सकते हैं तो इस परकार से आपको क्या करना यहां पर जगे बनाने wire इस stand के नीचे से लेने के लिए ताकि दिखे नहीं क्योंकि इस wire का दो जगे यूज होगा यहां पर strip light भी लगेगी इस frame के चारों और ताकि दिखने में look थोड़ा अच्छा लगे तो इस परकार से इसी wire से दोनों connection लेने वाले हैं क्योंकि यहां पर switchboard में खली switch है नहीं एक ही switch है तो दोनों का connection एक ही switch में देना पड़ेगा क्योंकि wiring पहले से हो रखी है तो इस परकार से आपको क्या करना है कस लेना है अच्छे से stand को और उसके बाद में जो टी light भी आप बोल सकते हैं या फिर mirror light आप बोल दीजिए उसको यहां पर लगाना है यहां पर लगाना बिल्कुल आसान होता है तो इस परकार से आपको लगाना है देखिए हमने अच्छे से tight कर दिया है और tight करने बाद में इसके उपर जो mirror light है वो किस परकार से लगेगी तो यह हम आपको दिखाते हैं और इसको सीधा भी आपको देखना है क्योंकि mirror light है तो सामने रहती है तो दिखने में थोड़ा अच्छा दिखना चाहिए तो आपको water level का use करना है यदि यह आपके पास नहीं है तो आप online भी purchase कर सकते हैं अच्छी quality की आपको link भी description में मिल ज सकते हैं यदि इसकी price जाननी है तो भी आप description में link दिया रहता है वहाँ से check कर सकते हैं जो product online मिल जाते हैं उनके link आपको description में मिल जाएंगे तो इस परकार से इसके उपर दो screw लगते हैं stand के उपर तो यहाँ पर लगाने के बाद में यह जो टी light है वह आसानी से लग जाती और यह जो है आप जहां चाहिए वहाँ पर set कर सकते हैं क्योंकि यह उपर नीचे भी गूमती है तो इसलिए इसकी direction आप change कर सकते हैं और इसकी खास बात यह है कि यह दो color के अंदर जलती है वैसे तीन color है इसके अंदर warm white और white और दोनों को एक साथ भी आप जला सकते हैं त तो stand light लगी है उपर mirror light उसके wire को इन दो wireों के साथ में जोड़ना है जो switchboard से आये हुए हैं जो switch के अंदर लगे हैं तो उसके अंदर आपको यहाँ पर एक 12 volt की power supply भी आपको लगानी है 12 volt DC converter जो है इसे आप चोक भी बोल सकते हैं अधिकतर लोग चोक बोलेंगे जो AC light को 12 volt के अंदर बदलता है तो इसको भी इसके साथ में joint करना है क्योंकि यहाँ पर strip light लगेगी जहां पर भी strip light लगती है वहाँ पर इस परकार का जो DC चोक है 12 volt का वो लगाना जरूरी है उसी से वो चलेगी यदि direct आप switchboard में लगा दोगे तो वो खराब हो जाएगी क किसी काम का नहीं रहेगा strip light तो इस परकार से इस बात का ध्यान रखें कि चोक वहाँ पर आपको लगाना ही पड़ेगा जो 12 volt DC आता है वो एंपियर के हिसाब से आता है जितना लंबा आप strip light लगाते हैं उस इसाब से आप एंपियर का ले सकते हैं यह 2 एंपियर से 5 एंपि से joint करना है और joint करने के बाद में आप यहाँ पर fix करना है ताकि दिखे नहीं इस परकार से कि जितना की mirror के पिछे यह आ जाए तो इस परकार का wiring आपको सीखना है तो हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नहे हैं तो चैनल को subscribe जरूर करें क्योंकि आप बहुत से लो जो वीडियो regular देखते हैं लेकिन चैनल को subscribe नहीं किये हैं तो जल्दी से subscribe करें और bell notification में all notification को on कर लें ताकि इससे भी अच्छे ची वीडियो आने वाली है तो आपको पता चल जाए सबसे पहले तो इस परकार से देखिए strip light हमने 4 और लगा दिये strip light किस परकार से लगाते ह वो हमने पहले बता रखा है को बहुत सारे वीडियो अपलोड कर चुके strip light के उपर और connection करना आपको बताई दिया है तो इस परकार से इस mirror को हमने aerodide वगेरा से चिपका सकते हैं वो आपको अपने आप चिपका देंगे ये आपका काम नहीं है आपको शिरफ wiring करनी है और इस परकार से देखिए कि एक बार बंद करके दुबारा चालू करते हैं तो white color के अंदर जलेगी वो जो tea light है लेकिन strip light है उसका color एक ही रहेगा warm white color रहेगा तो देखिए कैसा लग रहा है ये दिखने में comment करके जरूर बताएं तो इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला है तो comment करें और comment करके बताएं और like share जरूर करें चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों